नीट के एग्जाम को लेकर एक बड़ी खबर है, जिन भी बच्चों ने नीट का एग्जाम दे दिया है यानी रिजल्ट भी आ चुका है, लेकिन अब उन बच्चों की सांसों की अगर हम बात करते हैं वो अटकी हुई हैं, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसी ही याचिका दायर हुई है जिस याचिका में कहा गया है कि जो नीट का एग्जाम यानी नीट यूजी 2024 का जो एग्जाम हुआ है इसे कैंसिल कर दिया जाए, यानी उसको कैंसिल करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में याचिकाएं दायर हो चुकी हैं। और फिलहाल आपको बता दें कि जब से नीट का रिजल्ट निकल कर आया है तब से बच्चे बहुत ज्यादा कंफ्यूज हैं, क्योंकि आज तक नीट के इतिहास में ऐसा नहीं हुआ कि 67 बच्चों के 720 मार्क्स होंगे, लेकिन इस बार ऐसा हो गया। और साथ ही साथ आपको बता दें कि बच्चे बहुत ज्यादा सोचने पर मजबूर हो गए हैं। जैसे ही नीट का एग्जाम 5 मई को हुआ, पूरे देश में खबर फैल गई कि इसमें कुछ गलत तरीके से है, माल प्रैक्टिसेस की गई हैं, कुछ बैकडोर एंट्रेंस थे, कुछ की सिफारिशी थी, बिल्कुल इस, इस तरह के जो है वो सोर्सेज के हवाले से खबर मिलती जा रही थी और बहुत सी खबरें जो हैं वो पूरे देश से अलग अलग कोचिंग सेंटर से भी आ रही थी। वहीं अब आपको बता दें कि सुप्रीम कोर्ट में एक ऐसी ही प्ली दायर हो चुकी है, पिल दायर हो चुकी है, जिसमें साफ तौर पर यह कहा है कि आपको नीट का एग्जाम कैंसिल करना होगा, क्योंकि उसमें जो है बहुत सारे बच्चों की जिस तरह से बात करते हैं उम्मीदें जुड़ी हुई हैं। और आप जानते हैं कि अगर आप नीट का एग्जाम क्वालिफाई करेंगे तो आप एक डॉक्टर बन पाएंगे, अगर आप नीट क्वालिफाई नहीं कर पाए तो आप डॉक्टर नहीं बन पाएंगे। तो देखिए बहुत सारे बच्चों की बात करते हैं, उनकी काउंसलिंग भी शुरू हो चुकी है, कई बच्चे रह गए लेकिन कई बच्चों ने जो है वो नीट का एग्जाम दिया और उन्होंने पास भी किया है। लेकिन फिलहाल अभी तक इस पर जो है असमंजस बना हुआ है, क्या सुप्रीम कोर्ट इस नीट के एग्जाम को कैंसिल कर देगा, क्या नीट का एग्जाम दोबारा लिया जाएगा। जिस तरह से नीट यूजी 2024 की बात करते हैं, स्पेशल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी की बात करें, आपको बता दें कि उन्होंने ये भी देखा कि malpractices, fraud involve NEET examination में ये सारी चीजें जो है हुई है, पेपर लीक जैसे आरोप भी जो है वो लगाए गए थे। फिलहाल के लिए आपको बता दें कि जो मेरिटियस स्टूडेंट्स की अगर हम बात करते हैं उनको लेकर यहाँ पर हर कोई बात कर रहा है, हर कोई कह रहा है कि ऐसा कैसे हो गया, साल 2024 में जो है ऐसे आज तक कभी हुआ नहीं। सबसे पहले आपको जानना होगा कुछ बच्चों के 718 मार्क्स हैं और कुछ के 719 मार्क्स हैं और ये पॉसिबल कुछ हद तक हो सकता है, लेकिन 720 मार्क्स की अगर मैं बात करूं तो वो 67 स्टूडेंट के 20 मार्क्स हैं, यानी रैंक 1 फर्स्ट पोजीशन जो है 67 स्टूडेंट की है और 8 बच्चे, यानी यहां पर साफ तौर पर लिखा है 8 बच्चे एक ही इंस्टीट्यूट से जो है वो निकल कर आए हैं। तो कहीं ना कहीं ये उन सब चीजों का अंदेशा देता है कि इसमें माल प्रैक्टिसेस हुई हैं, गलत तरीके से हुई है, बैकडोर एंट्रीज हुई होंगी, सिफारिशें हुई होंगी, कुछ तो कुछ धांधली जो है वो जरूर इसमें हुई होगी। साथ ही साथ अब मैं आपको ये भी बताना चाहूंगी कि यहाँ पर अब हाई कोर्ट क्या, माफ कीजिएगा, सुप्रीम कोर्ट क्या डिसाइड करता है, ये देखने वाली बात होगी। जब जब जो है वो नीट पर सवालिया निशान उठे तब तब आपको बता दें कि लोगों को चुप करा दिया गया। लेकिन अभी नेशनल टेस्टिंग एजेंसीज पर ये जो जो आपको बता दें उंगलियां उठ रही हैं, जो लोग इसे कटघरे में लाकर खड़ा कर रहे हैं, क्योंकि उन बच्चों ने बहुत ज़्यादा मेहनत की और उन बच्चों की मेहनत की अगर मैं बात करूं तो बच्चों ने बहुत ज़्यादा पढ़ाई की, अपने माँ बाप के पैसों को इन्वेस्ट किया और अपने माँ बाप के पैसों को इन्वेस्ट करने के साथ साथ यहाँ पर बच्चों ने जो है वो पढ़ाई करने के साथ साथ अपने माँ बाप का जो है पैसा, अपने माँ बाप का यहाँ पर हर एक चीज़ को जो है इन्वेस्ट किया। बच्चों ने, माँ बाप ने बहुत ज़्यादा मेहनत की। फिलहाल के लिए मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि नीट यूजी जो 2024 का एग्जाम हुआ उसे सुप्रीम कोर्ट में कैंसिल करने के लिए प्ली जो है वो दायर हो चुकी है, यानी याचिका दायर हो गई है। और याचिका दायर करने वाले समाज सेवक है जो हमेशा से बच्चों के हित की बात करते हैं, उनका साफ तौर पर यह कहना है कि इसमें कुछ माल प्रैक्टिसेस पाई गई हैं, इसमें कुछ और और चीजें पाई गई हैं, इसलिए आपको जो है इस एग्जाम को कैंसिल करना चाहिए। फिलहाल आपने जम्मू कश्मीर से भी बहुत सी खबरें देखी, बच्चों ने 720 नंबर भी लाए हैं, बच्चों ने 718 भी लाए हैं, 719 भी लाए हैं और कुछ बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने अभी तक ये कहा है कि दोबारा से हमारे पेपर्स को जो है वो रीचेक करना चाहिए, क्योंकि हम बहुत अच्छा स्कोर कर सकते थे और हमने बहुत अच्छा पेपर किया, उसके बावजूद हमारे रिजल्ट जो है वो उतने अच्छे नहीं आए हैं। फिलहाल आपको क्या लगता है ये पेपर कैंसिल होना चाहिए या नहीं होना चाहिए, जबकि अभी काउंसलिंग भी जो है वो चल रही है। इससे पहले नीट के रिजल्ट को भी होल्ड पर रखने के लिए कहा गया था, लेकिन फिर भी नीट का रिजल्ट जो है वो आ चुका है और उसके बाद में अभी तक ये खबरें जो है वो गर्दिश कर रही हैं कि लोग जो है वो नहीं मान रहे हैं और रिजल्ट की अगर हम बात करें वो लोगों के लिए सेटिस्फाइड नहीं है और लोग कह रहे हैं हमारे साथ जस्टिफाई जो है वो नहीं कर पाई है। फिलहाल आपकी क्या राय है उसे जरूर साझा कीजिएगा।